भारतीय लोगों के कल्याण के लिए सरकार के द्वारा समय समय पर विभिन्न प्रकार की योजनाओं को लॉन्च किया जाता है। इसी क्रम में मोदी सरकार के द्वारा रेलवे से संबंधित एक बहुत ही शानदार योजना को लॉन्च किया गया है। दोस्तों, इस योजना का नाम है रेल कौशल विकास योजना। योजना के अंतर्गत मुख्य तौर पर युवाओं को कौशल ट्रेनिंग देने पर फोकस किया गया है, ताकि ट्रेनिंग प्राप्त करने के बाद उन्हें रोजगार प्राप्त करने में आसानी हो और देश में तेजी के साथ बेरोजगारी की दर में कमी आए और बेरोजगार लोगों को रोजगार की प्राप्ति हो सके। आइए दोस्तों, विस्तार से जानते हैं इस योजना के बारे में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल दीपावली में। दोस्तों, ऐसी ही सरकारी योजनाएं सबसे पहले जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें। हमारी वेबसाइट पर विजिट करने के लिए आपको गूगल पर सर्च करना होगा पीएम मोदी बाय पवन अग्रवाल। दोस्तों, जैसे ही आप यह लिखकर गूगल पर सर्च करेंगी, आपके सामने हमारी वेबसाइट का लिंक आ जाएगा। आपको उस पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पर आपको सारी स्टेट और सेंट्रल की स्कीम जो भी गवर्नमेंट लॉन्च करती है वह सबसे पहले आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी। दोस्तों, हमारी वेबसाइट पर यहाँ पे दो सेक्शन बने हुए हैं, सेंट्रल और स्टेट के। आप कोई से भी सेक्शन में जाकर यह सारी योजना को देख सकते हैं। आइए दोस्तों, अब जानते हैं रेल कौशल विकास योजना के बारे में। दोस्तों, इस योजना को इंडियन गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है। इसके तहत युवाओं को उद्योग आधारित कौशल ट्रेनिंग प्रदान की जाएगी। ऐसा होने से वह रोजगार प्राप्त करने में सक्षम हो जाएंगे। योजना के द्वारा देश के युवा अपनी पढ़ाई पूरी करने के पश्चात फ्री कौशल ट्रेनिंग हासिल कर सकेंगे और नई इंडस्ट्री में रोजगार के बेहतरीन अवसर प्राप्त कर सकेंगे। इस योजना में शुरुआती तौर पर तकरीबन पचास हज़ार से भी अधिक युवाओं को योजना के अंतर्गत निःशुल्क ट्रेनिंग सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। यह ट्रेनिंग तकरीबन 100 घंटे अर्थात चार दिन की होगी। ट्रेनिंग पूरी कर लेने के पश्चात ट्रेनिंग प्राप्त युवाओं को सर्टिफिकेट का वितरण भी किया जाएगा। देश में योजना के अंतर्गत ट्रेनिंग देने के लिए अलग-अलग ट्रेनिंग सेंटर का चयन पहले से ही सरकार द्वारा किया गया है। दोस्तों, इसमें आप अपनी पढ़ाई के साथ फ्री ट्रेनिंग भी कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। इसमें आपको कोई पैसे नहीं लगेंगे। आपको इसमें ट्रेनिंग भी मिलेगी। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, उसके बाद आपको नौकरी भी मिलेगी। अगर हम बात करें इस योजना के मुख्य उद्देश्य की, तो दोस्तों, इस योजना का मुख्य उद्देश्य भारतीय युवाओं को कौशल ट्रेनिंग निःशुल्क प्रदान करना है, ताकि देश में युवाओं को रोजगार प्राप्त करने में आसानी हो।
जब युवाओं को नौकरी प्राप्त हो जाएगी तो वह आर्थिक रूप से समृद्ध होंगे, जिसकी वजह से वह आत्मनिर्भर भी बनेंगे और साथ ही साथ हमारे देश में बेरोजगारी की दर में भी काफ़ी तेज़ी से कमी आएगी। दोस्तों, साल 2023 के लिए railway Kaushal Vikas Yojana short term training programme का नोटिफिकेशन मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा जारी कर दिया गया है, जिसके तहत साल 2023 के लिए 7 जनवरी से व्यक्ति अपना पंजीकरण ऑनलाइन करवा सकता है। लोगों को योजना के अंतर्गत carpenter AC mechanic, computer basic, IT basic, electrical, electronics and instrumentation, welding technician इत्यादि की ट्रेनिंग दी जाएगी। योजना के तहत पचास हजार लोगों को तीन साल की अवधि में ट्रेनिंग दी जाएगी। यह ट्रेनिंग इलेक्ट्रीशियन, वेल्डर, मैकेनिक्स और फीटर जैसे ट्रेन में दी जाएगी। दोस्तों, अगर हम बात करें इस योजना की ट्रेनिंग की, तो योजना के अंतर्गत फीटर, वेल्डर, मशीनिंग और इलेक्ट्रॉनिक जैसे ट्रेन में ट्रेनिंग दी जाएगी। आने वाले समय में योजना में अन्य कई ट्रेन को भी शामिल किया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों, इस योजना का जो सिलेबस है उसे भी डेवलप करने का काम बनारस लोकोमोटिव वर्क के द्वारा किया जा रहा है। इसी के द्वारा मूल्यांकन किया जाएगा और डेटाबेस भी तैयार किया जाएगा और इसी के द्वारा सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं इस योजना के कुछ मुख्य तथ्य के बारे में। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इस योजना में आवेदन करने के लिए युवाओं की उम्र 18 से 25 साल के बीच होना चाहिए। साथ ही उनका दसवीं पास होना अनिवार्य है। जो व्यक्ति दसवीं पास है वो इस योजना में आवेदन कर सकता है। जो उनके दसवीं क्लास के नंबर होंगे उनके परसेंटेज से मेरिट के आधार पर ट्रेन के ऑप्शन के अनुसार उन्हें सिलेक्ट किया जाएगा। इसी के साथ जिन बच्चों का रिजल्ट सीजीपीए में है उनके मार्क्स परसेंट में कन्वर्ट किए जाएंगे। उनके सीजीपीए के जो परसेंट है उनको 9.5 से डिवाइड किया जाएगा। योजना के तहत ट्रेनिंग प्राप्त करने के पश्चात अभ्यर्थी रोजगार या फिर कंपनी में रोजगार पाने के लिए सक्षम होंगे। इसी के साथ ट्रेनिंग प्राप्त करने के बाद लाभार्थी रेलवे में नौकरी पाने के लिए दावा प्रस्तुति नहीं कर सकते। इस योजना में किसी भी प्रकार का कोई भी आरक्षण नहीं है। अभ्यर्थी की प्रशिक्षण हेतु तकरीबन पिचहत्तर परसेंट उपस्थिति जरूरी है। ट्रेनिंग का समय 100 घंटे अथवा तीन सप्ताह का दिया जाएगा।
अभ्यर्थी को ट्रेनिंग पूरी करने के बाद एक एग्ज़ाम देनी होगी, जिसमें लिखित परीक्षा में कम से कम 55 परसेंट अंक और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में कम से कम साठ परसेंट अंक लाना ज़रूरी होगा। यह ट्रेनिंग बिल्कुल निशुल्क है, लेकिन इसमें अपने खाने और रहने की व्यवस्था आपको खुद करनी पड़ेगी। इसी के साथ आपको गवर्नमेंट से कोई भी भत्ता प्रदान नहीं किया जाएगा। आपको गवर्नमेंट से सिर्फ और सिर्फ ट्रेनिंग मिलेगी, बाकी जो अन्य खर्चे हैं वो सब आपके होंगे। अगर हम बात करें इस योजना की पात्रता की, तो दोस्तों इस योजना में मात्र तीन नियम हैं ट्रेनिंग के लिए। सबसे पहला कि आपकी आयु 18 से 25 वर्ष के बीच होना चाहिए, दूसरा आप दसवीं पास हो और तीसरा आपको भारतीय मूल निवासी होना अनिवार्य है। योजना में आवेदन करते वक्त आपको आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, दसवीं क्लास की marksheet, voter ID, passport size photo, mobile number, इन सभी डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत लगेगी। अगर आपके पास इनमें से कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप जल्दी से बनवा लीजिए। दोस्तों, इस योजना में आप ऑनलाइन अथवा ऑफलाइन दोनों तरीके से आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको इस योजना की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। आधिकारिक वेबसाइट पर जाने के लिए आपको गूगल पर सर्च करना होगा Rail Kaushal Vikas Yojana dot P M Modi Yojana dot O R G. दोस्तों, आपको गूगल पर यह लिखकर सर्च करना है। जैसे ही आप इसे लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने हमारा लिंक सबसे ऊपर आ जाएगा। दोस्तों, आपको पी एम मोदी योजना डॉट ओ आर जी वाले लिंक पर क्लिक करना है। आप जैसे ही इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने हमारा आर्टिकल खुल जाएगा। दोस्तों, इस आर्टिकल में आपको योजना से रिलेटेड पूरी जानकारी विस्तार से मिल जाएगी। आप पूरी जानकारी यहाँ से पढ़ सकते हैं कि इसमें क्या एलिजिबिलिटी है, क्या डॉक्यूमेंट्स है। अगर आप कुछ भूल जाते हैं तो आप इसको देख के याद कर सकते हैं। दोस्तों, इसी योजना में जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे इसकी आधिकारिक वेबसाइट मिल जाएगी। दोस्तों, आधिकारिक वेबसाइट पर क्लिक करते ही आपके सामने इस योजना का होम पेज खुल जाएगा। आपके होम पेज पर आपको अप्लाई here वाला ऑप्शन दिखाई देगा। आपको उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने साइन इन वाला ऑप्शन आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक फॉर्म खुल जाएगा। इस फॉर्म में आपको सारी पूछी गई जानकारी अच्छे से फिल करना है। इसके बाद आपको नीचे जो साइन अप वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वहाँ पर क्लिक करना है। अब आपको कंप्लीट our profile वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करना है। अब आपको अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड को दर्ज करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपसे जितनी भी जानकारी मांगी जा रही है आपको वो सारी भरना है। इसके बाद सभी डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना है और सबमिट वाला ऑप्शन क्लिक करना है। इस तरह से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन घर बैठे कर सकते हैं। दोस्तों, इस योजना का हेल्पलाइन नंबर है seven eight one two zero four three three one seven. एक बार और रिपीट करती हूँ, seven eight one two zero four three three one seven. आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आपको जो भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो, कोई भी सवाल हो, आप इस नंबर पर कभी भी कॉल करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.